नीरी कचरा। I really like this shade. Why no one is talking about this? Hey my cuties, welcome back to Blush with Nikki. किदा सारे? सो यस, टाइटल है वीडियो का और पता लग गया है कि आज मैंने लिए हैं कुछ मेकअप के न्यू लॉन्चेस जो हम ट्राई आउट करेंगे। आई I mean mean, मैंने ट्राई आउट ऑलरेडी कर लिए हैं तो उनका मैं आपको रिव्यू देने वाली हूँ। इसमें मैंने myglamm के न्यू लॉन्च लिए हैं, sugarpop के लिए हैं। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले if you are new to my channel then make sure you subscribe to my channel for the amazing amazing content, क्योंकि वीडियो तो आपको जरूर पसंद आने वाली है ही। तो लाइक भी पहले से कर देना, कमेंट बाद में कर देना, इट्स ओके। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। Recently myglamm launch their super serum range, जिसमें उन्होंने सीरम इन्फ्यूज्ड मेकअप बनाया है, जिस, जिसमें है बीबी क्रीम है, फाउंडेशन है, कॉम्पैक्ट है, कंसीलर है। बट मेरे पास सिर्फ दो प्रोडक्ट है, which is BB cream and concealer. Let's talk about the BB cream first. BB cream की कुछ आउटर पैकेजिंग ऐसी है जिस, जिसमें मेरा शेड है 101 कैश्यू, मतलब ये शेड मेरे पे जाएगा ये सोच के ही लिया था और गया भी मेरे पे शेड तो गया। आगे आगे देखो होता है क्या, रुको भी बताती हूँ अभी।
कंट्रोल।
तो शेड तो मेरे पे गया। तो पैकेजिंग की बात करें तो कुछ ऐसी पैकेजिंग है। To be honest I really like its packaging, looks very luxurious. और इट सेज इसमें हाइलुरोनिक एसिड है और एस पी एफ फिफ्टी भी है। तो हाइलुरोनिक एसिड नाम सुनते ही आपके दिमाग में सबसे पहले आता है हाइड्रेशन, और हाइड्रेटिंग होगी, नरिशिंग होगी स्किन के लिए। ऑल्सो एस पी एफ फिफ्टी भी आ गया तो भाई बचा क्या, मतलब बीबी क्रीम है जिसमें हाइलुरोनिक एसिड भी है और एस पी एफ फिफ्टी भी है, तो इट मस्ट बी ऐसी क्रीम जो कि आपकी स्किन को मतलब हाइड्रेट भी रखेगी और एक टिंट भी दे देगी, लाइक थोड़ी सी कवरेज भी दे देगी, आपके सारे स्कार्स कवर कर देगी एंड आपके लिए ये uh, अलग से आपको सनस्क्रीन लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो इसका टेक्सचर कुछ ऐसा है, देख रहे हो, ठीक है, हैंड पे सही लग रहा है इसका टेक्सचर, बट ये, ये वाली सनस्क्रीन कह लो, बीबी क्रीम कह लो, ये है नीरी कचरा।
अच्छा।
Sorry for this Punjabi word, नीरी कचरा। आई मीन सच में ही कचरा है। लाइक आप देख सकते हो, मैंने जब लगाई ना तो मैंने इसको ब्लेंड करने का ट्राई किया तो ये ब्लेंड नहीं हो रही थी, इवन पील हो रही थी। ब्लेंडर से भी ब्रश से करती तो आ, समझ में आता है कि ब्रश से कर रही हूँ तो ब्रश से कई बार नहीं ब्लेंड होता कोई प्रोडक्ट तो पील हो रहा है, लेकिन ब्लेंडर से मैं कर रही हूँ इसको, ब्लेंडर से हो ही नहीं रही। और मेरे फेस पे लाइक ये भी नहीं, मेरा फेस मॉइस्चराइज नहीं था तो ये पील हो रही थी। तो मैंने सोचा चलो कोई बात नहीं, इसको एक और ट्राई देते हैं। तो मैंने दूसरी बार अच्छे से फेस मॉइस्चराइज किया, मॉइस्चराइजिंग प्राइमर लगाया सो दैट मेरी स्किन ड्राई ना रहे। मैंने फिर से ट्राई किया लेकिन ये फिर से ब्लेंड ही नहीं हो रही है, पील हो रही है, ब्लेंड हो ही नहीं रही। मतलब तुमने इतना कुछ लिखा है इसके ऊपर, एस पी एफ फिफ्टी, इसको सनस्क्रीन भी बना दिया, बीबी क्रीम भी बना दिया और हाइड्रेटिंग भी बना दिया, पर इसमें कुछ भी नहीं है। It's not even work like a normal BB cream. और it retails for four forty nine और थर्टी ग्राम, लाइक थर्टी ग्राम की साढ़े चार सौ रुपए की एक क्रीम ले रहे हो, जो क्लेम तो इतना कुछ कर रही है और काम कुछ भी नहीं कर रही है। So I will definitely not recommend this इससे अच्छा काफ़ी सारी अच्छी बीबी क्रीम आती हैं, जो कि इससे कम रेंज में आती हैं, वो बहुत अच्छा काम करती हैं। उसमें may be S P F fifty नहीं होगा बट वो बीबी क्रीम की तरह काम तो करेंगी पिल तो नहीं करेंगी तो definitely not then next we have serum concealer इसी सीरम वाली सुपर सीरम रेंज से है विद हाइलुरोनिक एसिड ओके अब इसमें भी हाइलुरोनिक एसिड है, इसके ऊपर लिखा हुआ है। और इसकी पैकेजिंग भी oh my god I really like its packaging like looks luxurious जैसे मैंने पहले बोला था द गोल्डन कैप इसका और द होल बॉटल इसकी uh, काफ़ी अच्छी पैकेजिंग है। और इसमें ना मैंने शेड ना गलती से डार्क ऑर्डर कर दिया था like this is not my shade और ये ब्राइटन अप नहीं करेगा मेरी आईज को, ना ही कोई कवरेज मतलब लाइट करेगा इवन डार्क कर तो this is not my shade पर मुझे इसको ट्राई तो करना था, अब मैं अंडर आईज पे नहीं लगा सकती थी, है ना? तो मैंने इसको क्या किया कि अपने फेस पे लगाया एज अ फाउंडेशन और पहले मैंने एक अच्छी सी क्रीम लगा ली इल्यूमिनेटिंग क्रीम लगाई एंड स्ट्रॉब क्रीम लगा ली सो दैट मेरा फेस बाद में ज़्यादा येलो ना लगे, क्योंकि मेरी अंडरटोन जो है पिंक है। तो मैंने इसको एज अ फाउंडेशन अप्लाई किया लाइक थोड़ा थोड़ा नॉट बहुत ज़्यादा। और मैंने इंस्टा पे भी एक वीडियो डाली थी बहुत टाइम पहले, बहुत टाइम नहीं लाइक टेन फिफ्टीन डेज़ पहले, जिसमें ये मेरे पास सबसे पहले मैंने यही मंगवाया था इनकी नई रेंज में से, जिसमें मैंने शावर मेकअप किया था तो उसमें मैंने ये एज अपने बेस प्रोडक्ट यूज़ करा था। तो अबाउट दिस कंसीलर इसकी मीडियम कवरेज है not high coverage medium coverage है, और इसमें भी हाइलुरोनिक एसिड जैसा कुछ भी फील नहीं होता है। लाइक ये ड्राई हो जाता है बहुत जल्दी बहुत जल्दी नहीं पर ड्राई हो जाता है ना तो पाँच मिनट भी छोड़ दोगे ना, ये ऐसा ड्राई होगा ब्लेंड ही नहीं होगा, ठीक है? अगर इसमें हाइलुरोनिक एसिड है तो ये ड्राई होने के बाद भी ब्लेंड होना चाहिए ना, ये होगा नहीं। और इसमें कुछ हाइलुरोनिक एसिड जैसा फील नहीं होता। Definitely work as a concealer normally जैसे कंसीलर काम करते हैं, वैसा काम करता है। ये मीडियम कवरेज का है और इसमें हाइलुरोनिक एसिड जैसा कुछ फील नहीं होता। Nothing special in this packaging को छोड़ के।
तो
इसको अगर मुझे रेटिंग देनी होगी तो मैं फाइव दूँगी आउट ऑफ़ टेन क्योंकि इस पे ये सीरम वाला बिल्कुल भी नहीं लगता, बिल्कुल भी हाइड्रेटिंग नहीं है। ये नॉर्मल कंसीलर जैसे ही काम करता है नॉर्मल मैट कंसीलर जैसा ही काम करता है। तो if you are okay with that कि नॉर्मल मैट कंसीलर तो आप इसको ले सकते हो। बट ना इसका जो प्राइस है वो है फोर सेवेंटी फाइव डिस्काउंट पे भी आपको कम में थोड़ा मिलेगा भी बट उससे भी कम में काफ़ी अच्छे कंसीलर आते हैं नॉर्मल कंसीलर जो इसके जैसा काम करते हैं तो आप वो ले सकते हो। तो आप इसको चेकआउट कर लेना अगर आप लेना चाहो तो। बट आपको अगर सच में एक हाइड्रेटिंग कंसीलर चाहिए तो not this next I have sugarpop की न्यूली लॉन्च लिप ग्लोसेस मेरे पास तीनों शेड है, इन्होंने तीन शेड लॉन्च करे थे। तीनों शेड है एंड एक मैंने अप्लाई कर रखी है जो कि ब्राउन थी। Nude brown sort of shade है and really like I really like this shade like मैंने इसके स्वैचेस थोड़े दिन पहले इंस्टा पे भी डाले हैं अभी तीनों लिप ग्लोसेस के। एंड स्वैचेस तो आप वहाँ पे जाके देख लेना, पर मैं आपको बता देती हूँ कि एक्चुअल में लिप ग्लोसेस कैसी हैं। First of all it's affordable very affordable like lip gloss two forty nine की एक लिप ग्लोस है वेरी अफोर्डेबल एंड मेरे पास तीन शेड हैं।
See the pink the nude one brown nude जिसका नाम है मेपल सिरप पिंक वन है जिसका नाम है cotton candy and the clear one जिसका नाम है मार्शमेलो तो ये अभी मैंने मेपल सिरप लगा रखी है। It's such a pretty nude shade chocolatey nude shade sort of chocolate nude shade है ना? तो मेरे को काफ़ी अच्छा लगा शेड और मुझे तीनों ही काफ़ी अच्छी लगी। लाइक क्लियर ग्लोस तो अच्छी होती है। देन ये पिंक शेड भी काफ़ी प्यारा है इसका। एंड ऑल्सो ये ना काफ़ी नोरिशिंग है। लाइक इसको लगाए को मेरे को आई थिंक वन ओवर हो गया है, आराम से वन ओवर हो गया है या वन ओवर से ज़्यादा हो गया है। ये नहीं निकली। ये लॉन्ग लास्टिंग भी है। ऑब्वियसली कुछ खाओगे, पियोगे तो निकलेगी, है ना? लिप ग्लोस है ग्लोसेस नहीं टिकती हैं खाने पीने से। बट अगर ऐसे करें, ऐसे बात करें ना इसकी तो ऐसे ही लॉन्ग लास्टिंग है ये। मतलब कुछ ग्लोसेस होती हैं जो बिल्कुल थोड़ी देर लगाने के बाद वुश ऐसे होता है ना, हवा में उठ गई। <laughs> तो ये वाली वैसे नहीं हुई है, ये वाली अभी तक मेरे लिप्स पे है। एक शाइन सी लिप्स पे है, इसका टिंट लिप्स पे अभी तक है। Also feels very nourishing on lips so I will highly recommend this अगर एक आपको अच्छी अफोर्डेबल ग्लोस चाहिए ना अफोर्डेबल प्राइस पे एक अच्छी लिप ग्लोस चाहिए तो आप इनमें से एक ट्राई कर सकते हो। लाइक शेड भी अच्छे हैं क्लियर ग्लोस है, आप इसको डायरेक्टली भी लगा सकते हो। ग्लोसी लिप्स पसंद है तो किसी लिपस्टिक के ऊपर भी लगा सकते हो। एंड देन ये दो शेड अच्छे हैं। Then guys we have myglamm का जो इन्होंने वैलेंटाइन स्पेशल रेंज लॉन्च करी थी myglamm xoxo इसमें एक लिपस्टिक भी लॉन्च करी थी जो मेरे पास नहीं है, मेरे पास है ये eye shadow palette and blush and why no one is talking about this यार, ये प्रोडक्ट सच में बॉम्ब है लाइक like, अभी आपको दिखाती हूँ मैं। और ये आई शेडो पैलेट है। पहली बात cuteness ten on ten then इनकी पिगमेंटेशन टेन ऑन टेन है तो और क्या चाहिए होता है? सी द प्रोडक्ट की जो है पैकेजिंग है वो कुछ ऐसी है which is cute like Valentine's के according which is cute it could be a perfect gifting option अब तो वैलेंटाइन चला गया बट स्टिल अगर लेट हो गए हो ना गिफ्ट के लिए तो ये कर देना gift and then look at this कितने क्यूट है लाइक हार्ट शेप में इसके जो बने हुए हैं पेन्स बने हुए हैं एंड इसमें तीन मैट शेड है, बाकी सारे शिमर शेड हैं। एंड आपको यहाँ पे एक मिरर भी मिल जाता है, जिसका ये ऊपर वाला मैंने उतारा था, लेकिन वापस से लगा दिया है। एंड इसके साथ ना एक छोटा सा ब्रश भी आया था। छुटकू सा ब्रश था, इधर है। वो ना इस बॉक्स के बीच में आया था, इसमें जगह नहीं है ब्रश की बट इस डिब्बी सी के बीच में आया था। और वो ब्रश काम भी करता है, ऐसी बात नहीं है कि काम नहीं करता। कहाँ गया? ढूंढना पड़ेगा। I think I lost that brush तो ठीक है वीडियो में देख लो। मुझे नहीं मिल रहा है अभी, कभी मिला तो बात की बात है। तो आप, मैंने इंस्टा पे इसके ऑलरेडी शॉर्ट वीडियो डाली थी, क्योंकि ये मुझे ना पीआर में आए थे, ये भी और वो ब्लश भी पीआर में आए थे। बट ये रिव्यू है जो अनस्पॉन्सर है तो इसका जो मैं ऑनेस्ट रिव्यू ही देने वाली हूँ। So look at this cute packaging मैंने ऑलरेडी बता दिया कि काफ़ी क्यूट है वो ब्लश भी काफ़ी क्यूट है, दिखाती हूँ। And the second thing is मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था इसकी पिगमेंटेशन इतनी सही होगी। लाइक like, ये इसके मैट शेड्स हैं।
और मैंने वैलेंटाइन वाला लुक भी क्रिएट करा था एक जो कि आपको मेरे इंस्टा पे देखा होगा तो आपको पता होगा। वो मैंने इसी से क्रिएट करा था। And the shimmer shade guys इतने स्मूथ है ना स्मूथ वेलवेटी शेड्स हैं, इसके वेलवेटी फिनिश है और बड़ी इजीली ग्लाइड हो जाते हैं। सी एंड द ये वाला थोड़ा चौकी सा शेड है, पता नहीं आई थिंक ये ग्लिटर है शिमर नहीं है, ये थोड़ी सी ग्लिटर है बट जो भी है its quality is also good तो मैंने ऑलमोस्ट सारे स्वैच कर दिए हैं। ओके पिंक तो रह गया था। सो, ये पिंक है। इसी से मैं ये वाला ही मैंने यूज़ करा था जो वैलेंटाइन वाला लुक किया था मैंने। तो गाइस इसकी पिगमेंटेशन देख रहे हो काफ़ी अच्छी है। एंड द पैकेजिंग भी काफ़ी अच्छी है। I really really love this palette और इसका जो प्राइस है वो सिक्स नाइन नाइन है बट अगेन myglamm पे कुछ ना कुछ डिस्काउंट चलता रहता है तो आपको ये ऑफ़र में ही मिलेगी हमेशा और कम में मिल जाएगी। शायद अब तो मिल ही जाएगी। सिक्स नाइन नाइन तो थोड़ा ज़्यादा है बट पैकेजिंग और पिगमेंटेशन के अकॉर्डिंग देखें तो कुछ ज़्यादा नहीं है भाई स्पेशल रेंज है वैलेंटाइंस की, इतना तो होता ही है। तो मुझे ये काफ़ी पसंद आई तो ये आप डेफिनेटली चेकआउट करना। I will highly recommend this specially if you are a girl जिसको मेरी तरह क्यूट क्यूट चीज़ें इकट्ठा करना पसंद है क्यूट मेकअप पसंद है तो आप इसको डेफिनेटली चेकआउट करना। Next I have this XO XO blush in the shade zero double one lust XO double one lust shade का नाम है। तो शेड का नाम है लस्ट ना मुझे फ़ोटो में तो ये पिंक लग रहा था, लेकिन when I received it is a purple blush like my first purple blush बीच में से ट्रेंड चला था ना पर्पल ब्लश वाला, मैंने तब भी नहीं ली थी पर्पल ब्लश लेकिन मैं अब ट्राई आउट कर रही हूँ, क्योंकि ये मेरे पास पर्पल वाला शेड आया है and such a purple shade see pretty purple shade और इसकी आउटर पैकेजिंग कुछ ऐसी है which is I already told की क्यूट है और ये छोटा सा पर्पल पेन मिल जाएगा आपको और मुझे काफ़ी क्यूट लगी ब्लश और यहाँ पे एक अच्छा मिरर भी मिल जाएगा जिसकी ये ऊपर वाली पन्नी मैंने नहीं <laughs> हटाई है अभी तक नया नया फील होता है ना ऐसे तो इसलिए।
अरे बेटे।
और गाइस ये पैकेजिंग में तो है ही अच्छा और पिगमेंटेशन भी इसकी see it's highly pigmented and पता नहीं क्यों ये पर्पल पेन में लगता है लाइक मैंने जितनी भी वीडियोस भी देखी है ना पर्पल ब्लशेस पर्पल लगती हैं पेन में, लेकिन लगाने के बाद ना ब्लेंड करने के बाद पिंक लगने लग जाती हैं। तो ये भी मुझे हैंड पे भी थोड़ी पिंक ही लग रही है और वैसे ही ये डार्क पर्पल है। So the packaging is amazing pigmentation is amazing और आपको अच्छी खासी क्वांटिटी भी मिल जाती है और क्यूट सी ब्लश मिल जाती है। तो ये भी आप डेफिनेटली चेकआउट करना। एंड मैं जल्दी इस पर भी एक वीडियो बनाने वाली हूँ लाइक पर्पल ब्लश की शॉर्ट्स ज़रूर डालूँगी मैं। I know I am late for the trend but ठीक है।
लेट सही आ, करेंगे तो सही ना अभी ट्रेंड तो करना ही है। So I really like this blush also one more thing कि जब भी आप इस ब्लश को अप्लाई करोगे ना अच्छा इसमें दो शेड और हैं। एक लस्ट ये वाला शेड पर्पल है एंड एक पीची सा शेड था एंड एक प्रॉपर पिंक वाला शेड था। दो शेड आपको और मिल जाएँगे, आप जाके चेकआउट कर लेना। एंड ये हाईली पिगमेंटेड है ब्लश तो आप इसको लगाओगे ना तो ऐसे धीरे धीरे करके बिल्डअप करना, एकदम से थोड़ी ज़्यादा आ गई ना तो <laughs> आपके चीक्स पे कुछ ज़्यादा ही ब्लश लग जाएगी। So guys that's it I hope आपको वीडियो अच्छी लगेगी, आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। So do like this video comment down आप कौन सा प्रोडक्ट इनमें से ट्राई करना चाहोगे। Also don't forget to subscribe my channel मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।